नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस बेहद खास प्रोग्राम में जिसका नाम है सीक्रेट्स ऑफ जेमस्टोन्स, जानी रत्नों का रहस्यमय संसार। दोस्तों, मैं Raman astrologer, gemstone expert, मैं आपकी तरफ लगभग 2000 एपिसोड लेकर आया हूं अभी तक। जो हमारी जर्नी रही है यूट्यूब के ऊपर 2000 एपिसोड की हो चुकी है। और मैं आपको एक और चीज साथ में बता देना चाहता हूं कि 2000 जो एपिसोड है इसमें रेडियो भी है, ऑल सारे रेडियो हैं, इसमें टेलीविजन भी है क्योंकि वो भी यूट्यूब के ऊपर ही आएगा, और इसमें हमारा डायरेक्ट आपसे जो हमारा परिवार है यूट्यूब का, उसके साथ बहुत अच्छा अनुभव, बहुत अच्छी बातें जो मैं हमेशा करना चाहता हूं ज्योतिष के माध्यम से। और मैं हमेशा बार-बार बोलता हूं कि ज्योतिष एक साइंस है and the calculation of math, nothing else. दोस्तों, ये जो हमारे एपिसोड थे मोस्टली मोर देन, मैंने बताया है 2000 एपिसोड के अंदर हमने तकरीबन 1600-1700 एपिसोड जो सिर्फ और सिर्फ जेमोलॉजी के ऊपर करे हैं। बहुत छोटे नगीने होते हैं, आप इसे किसी भी नाम से पुकारें, आप इसे रतन कहें, पत्थर कहें, जेमस्टोन्स कहें, पर इसका रिजल्ट लाजवाब, बेहतरीन रिजल्ट है। मैं तो बोलता हूं कि इसका रिजल्ट 100% नहीं, 1000% आता है। विश्वास का सौदा है ये सारा। अगर आपका आपके अपने रतन के ऊपर बेहद विश्वास, बेहद कॉन्फिडेंस है, तो जाहिर सी बात है वो रतन आपको आउटपुट देता है, लाखों करोड़ों गुना आउटपुट देता है। एक रतन जब भी आप पहनते हैं तो कुछ बेसिक चीजें हैं जिसको आप फॉलो करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे रतन ओरिजिनल लैब टेस्टेड होना चाहिए। नंबर 2 पे उसका मेटल क्या है, ये बहुत अहम भूमिका निभाता है मेटल।
नंबर तीन पे, क्या आप उसे गलत अंगुलियों में तो नहीं धारण कर रहे? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर चार पे, क्या वो शुभ मुहूर्त के अंदर वैदिक मंत्रों द्वारा पूजा अभिमंत्रित करके आपने पहना है? सही समय, सही दिन, सही वार, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। और लास्ट बट not least, आपने जो रतन पहना है क्या वो वाकई लैब टेस्टेड सर्टिफाइड है या नहीं है? ये बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब आपको सिर्फ और सिर्फ इस यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलेगा। दोस्तों, आज का जो एपिसोड है, जैसे कि आप थंबनेल देख रहे हैं, उसके अंदर बताया गया है बुध ग्रह का रतन पन्ना और शनि ग्रह का रतन नीलम। क्या ये दोनों हम इकट्ठे पहन सकते हैं? हमारी कुंडलियों के अंदर, हमारे चार्ट के अंदर, हमारी जन्म पत्रिका के अंदर, हमारी हस्तरेखाओं के अंदर वाकई ये हमारे लिए बहुत परम राजयोग कारक होंगे या नहीं होंगे? अगर ये परम राजयोग कारक हैं तो इन्हें पहनने के फायदे क्या हैं, या ये नहीं है तो इनके नुकसान क्या हैं? ऐसी ढेरों इंफॉर्मेशन ये जो आप एपिसोड देख रहे हैं इसके अंदर आपको दी जाएगी। दोस्तों, लास्ट एपिसोड को आपको आपने बहुत प्यार दिया। ऐसे बहुत सारे एपिसोड हैं जो हमारे पाँच पाँच दस दस लाख एक एक मिलियंस, ये प्यार ही है जिसकी बदौलत हम भी चाहते हैं कि एवरीडे आपको कुछ ना कुछ शॉर्ट्स तो हमारे एवरीडे आ रहे हैं। जो अभी हमारे साथ जुड़े हैं यूट्यूब चैनल के ऊपर, नए सब्सक्राइबर हैं, उनको मैं बता दूं एवरी डे हमारा एक शॉर्ट आना ही आना है यूट्यूब के ऊपर। ये दोपहर 12 बजे से लेकर 1 बजे के बीच में एक शॉर्ट आता ही आता है। तो दोस्तों, एपिसोड स्टार्ट करते हुए मैं आपको बता दूं, बुध ग्रह, बुध ग्रह को ज्योतिष के अंदर राजकुमार की उपाधि दी गई है। अब बुध बुद्धि है, दिमाग है, द वे ऑफ टॉकिंग है, बात करने की कला है, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो बुध ग्रह के अधीन हैं। जब बात बुध ग्रह के उपायों के अंदर आती है तो सबसे बढ़िया बेहतर नगीना जो है वो है पन्ना, यानी जाम्बियन पन्ने की मैं बात कर रहा हूं यहां पे दोस्तों, कोलंबियन हो, जाम्बियन हो। जब बात पन्ने की आ चुकी है तो फिर मैं आपको बता दूं, ये पन्ना पन्ना नहीं है, ये अपने आप में ऐसी ब्लेसिंग है, ऐसा आशीर्वाद है बुध ग्रह का जो वाकई आपकी जिंदगी चेंज कर देंगे।
अब दूसरी बात, मैंने अभी आपको बोला है कि बुध और शनि का कॉम्बिनेशन होता क्या है, करता क्या है, जा ये कॉम्बिनेशन के हमें बेनिफिट्स क्या है क्या नहीं है। जब भी हम अपनी horoscope, date of birth, time, place of birth या हस्तरेखाओं के अंदर, जन्म पत्रिका के अंदर, टेवे के अंदर बुध ग्रह की पोजीशन देखते हैं कि हमारी कुंडली के अंदर कौन से बॉक्स के अंदर बुध बैठे हुए हैं, क्या इनके साथ शनि बैठे हुए हैं, या बुध शनि आपस में आमने सामने हैं, या दृष्टियों में एक दूसरे के साथ हैं, या नक्षत्रा चेंज हैं, तो बुध ग्रह का कॉम्बिनेशन और शनि ग्रह का जो रतन नीलम है ये हंड्रेड परसेंट पहना ही जाएगा। लेकिन बात बुध की हो रही है तो मैं आपको बता दूँ, बुध की महादशा आपको फर्क ना दे रही हो, बुध की महादशा के अंदर आपको डर सा लग रहा हो, या आपको लग रहा हो कि कहीं ना कहीं बुध कुंडली के अंदर वीक हैं, स्ट्रांग नहीं है, डिग्रियों में वीक है, नक्षत्र में वीक है, तो फिर पन्ना आपके लिए बना है। अब इसी के साथ चलते चलते बात कर रहे हैं नीलम ग्रह की। शनि का बहुत बेहतर और प्रिय रतन नीलम है। नीलम को लेके दो धारणाएँ बड़ी गलत हैं। एक, क्या नीलम सबके लिए है? और दूसरी धारणा क्या है, नीलम एक सस्ता स्टोन है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, जैसे कुंडली के अंदर शनि ग्रह की जो पोजीशन होगी उसको देख के बताया जाता है कि वाकई नीलम रतन आपके लिए बना भी है या नहीं है। ये हर एक बंदा नहीं पहन सकता है। कर्क लगन हो, कर्क राशि हो, स्कॉर्पियन हो, स्कॉर्पियन लगन हो, या ऐसी कुछ भी हो तो उसमें मेष लगन हो, मेष, ऐसे बहुत सारे लगन हैं जिनके लिए नीलम जहर का काम करेगा, पॉइजन का काम करेगा। एनी how बात कर रहे हैं कि जब एक एक्सपर्ट ने आपका कुंडली का एनालाइज कर दिया, विश्लेषण कर दिया, आफ्टर that वो आपको बोल रहे हैं कि यस, उनकी तरफ से ग्रीन सिग्नल है, आप इसे डालिए। दोनों का कॉम्बिनेशन परम राजयोग कारक है दोस्तों। ये वो पावर क्रिएट कर देंगे कुंडली के अंदर जो आपको वाकई पता लगेगा कि यार अगर ये मैंने बहुत टाइम पहले पहने होते तो मेरी जिंदगी चेंज हो जानी थी, क्यों नहीं पहने? तो बुध ग्रह का पन्ना, जैसे मैंने बताया है, पन्ने को राइट हैंड की लिटिल फिंगर में, छोटी उंगली में डाला जाता है। दिन बुधवार दोपहर 12 बजे से पहले प्राण प्रतिष्ठा करवा के वैदिक मंत्रों द्वारा पढ़ के फिर पन्ने को धारण किया जाता है। अब नीलम की बात, नीलम को शनिवार शाम 6 बजे के बाद बोला जाता है। जब सूर्य अस्त हो जाते हैं तो शनि उदय हो जाते हैं, जाग पड़ते हैं, अंधकार के मालिक हैं शनि।
तो नीलम रतन को छह साढ़े छह बजे के बाद आपने पंच धातु में राइट हैंड के मिडल फिंगर में डालना है। और इसको डालना किसमें है मैं आपको फिर से बता दूँ, मैं बार बार बोलता हूँ, पंच धातु इसका मेटल है, सोना, तांबा, चांदी, पीतल और लोहा। जब तक शनि का धातु ही नहीं आया तो how to possible Neelam is आपको काम देगा, फायदा देगा? नहीं देगा। मोस्टली लोगों ने चांदी में डाला हुआ है या इसे सोने में डाला हुआ है, तो ये गलत है। अब बात कर रहे हैं श्रीलंका सिलोन के नीलम की। अब लोगों की धारणा सस्ता है, सस्ता है, ये भाई साहब नीलम सस्ता नहीं है। आप ऑडी क्यू सेवन की बात कर रहे हैं, आप जैगुआर गाड़ी की बात कर रहे हैं, बजट मारुति वाला नहीं चलेगा यहां पे। आपको बढ़िया, अगर आप बहुत महंगा रतन, ये मैं ये नहीं बोल रहा कि आप बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव ले लो, हाँ एक आप अपने पॉकेट के अंडर रहकर नीलम लीजिएगा, ये हजारों वाला पत्थर ही नहीं है। अब दूसरी बात, मैंने आपको बोला है कि जब ये कॉम्बिनेशन बनता है तो पांच फायदे गिनाने जा रहा हूं जो वाकई आपको पता लग जाएंगे, जिन्हों जिन्होंने डाले हुए हैं और जो मन बना रहे हैं। नंबर एक पे पहला फायदा क्या होगा, व्यापार बिजनेस करते हैं तो फिर आपकी गुड्डी आसमान पे चढ़ जाएगी। नंबर दो पे चलते हैं, दूसरा फायदा, हेल्थ इश्यू बहुत ज्यादा तंग कर रहे हैं, कुछ ना कुछ उल्टा पुल्टा लगा हुआ है और परेशान हो चुके हैं, तो ये फायदा ही फायदा करेगा। नंबर तीन पे चल रहे हैं, शनि की साढ़े साती लग चुकी है, महादशाएं लग चुकी हैं, बुध की महादशा खराब चल रही है, मैंने बताया ना दोनों कॉम्बिनेशन में है, तो फिर बुध और इसको शनि की जो महादशाओं के अंदर साढ़े साती ढैया के अंदर इस रत्न को डालेंगे तो जिंदगी बदल जाएगी। ये जो आपके ऊपर दुखों के पहाड़ चल रहे हैं ना, ये खत्म हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे। नंबर चार पे चलते हैं, चौथा फायदा हमें क्या मिलेगा? अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आपको लग रहा है कि मेरी पढ़ाई में कहीं ना कहीं बाधा आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, मेरा कंसंट्रेशन लेवल बिगड़ चुका है, जब मैं किताब उठाता हूं तो पढ़ने बैठता हूं तो ध्यान कहीं और ही जा रहा है, तो फिर तुरंत डालिए। नंबर पांच, जो बंदे जॉब कर रहे हैं, मैं बिजनेस की बात नहीं कर रहा, यहां पे जॉब की बात कर रहा हूं, IT में है या नॉर्मल भी जॉब कर रहे हैं, या वो एमसीएक्स के अंदर लगे हुए हैं, तो फिर ये रतन आपके लिए वरदान है। इस वरदान को जाने ना दें, क्योंकि ये कभी कभार ही ऐसी चीजें मिलती हैं। फिर आप इस रतन को तुरंत डालिए। तो दोस्तों, कैसा लग रहा है ये जो आप एपिसोड देख रहे हैं? आ रहा है मजा? बहुत ज्यादा, बहुत ही बेहतरीन एपिसोड है ये।
जैसे कि आप पीछे सारे एपिसोड को बहुत प्यार दे रहे हैं, इस एपिसोड को भी प्यार दीजिए ताकि ये ज्ञान आगे बढ़े, लोगों का इसमें फायदा हो। आप इसे शेयर करें, मैं तो बोलता हूं शेयर करेंगे तो बहुत सारे लोगों के पास ये एपिसोड जाएगा, उनका भी फायदा होगा, उनको भी नॉलेज मिलेगी और वो भी ज्योतिष के बारे में जानेंगे। तो आइए चलते हैं हमारे एपिसोड की तरफ। और हाँ, एक चीज मैं बार-बार बोलता हूं, दोनों रतन लैब टेस्टेड सर्टिफाइड होंगे तभी असर मिलेगा। अब इन दोनों रत्नों के नुकसान भी मैं आपको बता दूं कि क्या-क्या नुकसान होंगे। वो दो नुकसान बताने जा रहा हूं जो वाकई आपको पता लग जाएंगे। अगर ये कॉम्बिनेशन आपने अपनी मर्जी से डाला हुआ है, without any gemstone expert, without any astrology की कंसल्टेंसी से, तो फिर दो ऐसे नुकसान बताने जा रहा हूं जिन्होंने डाले हुए हैं वो आज ही संभल जाएं। एक, हीरो से जीरो बनना शुरू हो जाएंगे अगर आपने गलत कॉम्बिनेशन डाला हुआ है। दो, मैंने बोला ना हीरो से जीरो, लाइफ आपकी रोलर कोस्टर हो जाएगी, कभी बहुत ऊपर कभी बहुत नीचे, आपको समझ ही नहीं आएगा। आपको ये लगना शुरू हो जाएगा कहीं कोई उल्टा पुल्टा मेरे ऊपर किसी ने तंत्र क्रियाएं या ऐसा जादू टोना टोटका नजर तो नहीं लग गई। गलत स्टोन, गलत समय में, बिना पूजा, बिना लैब जब आप डालेंगे या गलत एडवाइस से, तो फिर नुकसान संभव है। मैं आपको बार-बार बोलता हूं, आपने रतन डालने हैं फायदे के लिए, आपने रतन डालने हैं अपनी जिंदगी में बदलाव के लिए, आपने रतन डालने हैं कि आपकी लाइफ बहुत ज्यादा कंफर्टेबल जोन में चली जाए। परेशानी में आने के लिए तो आपने रतन डालने ही नहीं है। तो छोड़िए इन सब झमेलों में, बचिए इन सब चीजों से, बाहर आइए। एक बार आप हमारे साथ जुड़िए, मैं चैलेंज के साथ बोलता हूं, लाइफ चेंज होगी। क्योंकि देखिए, I am not a god, मैं भगवान नहीं हूं। हाँ, एक चीज जरूर बोलता हूं कि दुनिया में ऐसा कोई डॉक्टर नहीं है वो चाहेगा कि उसकी दवा ना लगे, पेशेंट सही ना हो। क्योंकि क्या होता है, एस्ट्रोलॉजर्स की दवा तभी लगेगी जब एस्ट्रोलॉजर के अपने ग्रह अच्छे होंगे, जब एस्ट्रोलॉजर को मेडिटेशन, स्पिरिचुअल जर्नी उनकी बहुत हाई होगी। तो अगर उनके पास ही कुछ नहीं है तो आगे वो देंगे क्या किसी को? एनी how, वहम से बाहर आ जाइए, जुड़िए पॉजिटिविटी के साथ, चेंज करिए अपनी लाइफ आज अभी इसी वक्त।
I like it.
तो दोस्तों, एपिसोड I hope so आपको बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया लगा होगा। तो अगर आप मेरे से अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, बहुत सिंपल रास्ता दूंगा, बहुत साधारण।
करना क्या पड़ेगा आपको? आप इस तरफ देखिएगा, इसके ऊपर एक नंबर डिस्प्ले हो रहा है, ये नीचे स्क्रीन पर भी हो रहा है, आप नीचे भी देखिए ना, इधर भी देखिए, नीचे भी देखिए। The number is nine eight seven six seven two six four nine two. बहुत ही बेहतरीन नंबर, हमारे ऑफिस का नंबर है, व्हाट्सएप नंबर भी है, वॉइस कॉल नंबर भी है। आप इस नंबर के ऊपर अपना नाम, date of birth, time, place of birth, ये चार चीजें छोड़ दें। यानी मैं फिर से बता दूं कि आपका नाम क्या है, आपका जन्म तारीख, महीना और साल क्या है, समय जिस समय आप पैदा हुए हैं, और स्थान। ये व्हाट्सएप इस नंबर के ऊपर आप कर दें, आपको हमारे ऑफिस से एक प्रोसीजर आएगा, आप उसे फॉलो करें, क्योंकि हमारी जितनी भी सर्विसेज हैं दोस्तों, ये पेड सर्विसेज है, ये फ्री सर्विसेज नहीं है। हो सकता है कई लोगों को ये बात अच्छी ना लगे, लेकिन ये पेड सर्विसेज है। अब अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो आपको करना क्या पड़ेगा? YouTube, Twitter, Insta, Facebook पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं by the name of RAMAN MALHOTRA। आपने करना कुछ नहीं है, इंस्टा पे जाइए, RAMAN MALHOTRA लिखेंगे तो आप जैसे ही हजारों लोग, लाखों लोग, मैं तो बोलूंगा 3 लाख अभी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इंस्टा परिवार भी हमारा बड़ा हो चुका है। यूट्यूब के ऊपर तो आपका प्यार मिल ही रहा है। फेसबुक जिसके ऊपर 5.5 लाख हमारे साथ परिवार जुड़ चुका है। तो ऐसे धीरे-धीरे हम आगे कारवां हमारा बढ़ता जाएगा। दोस्तों एक और चीज मैं बता दूं, ऑल एफएम्स, जब आप गाड़ी में बैठते हैं, घर पे हैं, एफएम लगाएंगे तो कहीं ना कहीं दिन में 1 2 3 बार आपको घूमते फिरते मेरी आवाज सुनाई देगी। और हां, टेलीविजन के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। बहुत ऐसी चीजें हैं, सर्च इंजन्स हैं जिसके ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं फिर से एक चीज बता दूं, चाइनीज स्टोन, फेक स्टोन से इतना दूर हो जाए कि वो आपकी जिंदगी के अंदर कोई ऐसी गलत चीजें ना पैदा कर दें जो आपके लिए मुश्किल पैदा कर दें। तो इसी उम्मीद के साथ मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड, यानी अगले एपिसोड के अंदर। देखना जरूर है उसको भी आपने। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, have a nice day.